प्रिय विद्यार्थियों, जैसा कि हमने sawpnvasavdattam नाटक के पात्र परिचय के अंतर्गत कल नायक उदयन के चरित्र के विषय में अध्ययन किया था, आज हम नाटक की नायिका वासवदत्ता के चरित्र के विषय में अध्ययन करेंगे। वासवदत्ता का चरित्र उदात्त है, जो नायक के लिए किसी नाटककार की उपस्थिति करने की आवश्यकता होती है और नायिका का नाटक में होना ही उसे आवश्यक बनाता है। तो उदात्तता की दृष्टि से नायिका के लिए आवश्यक है, केवल अंतर है नायक स्वतंत्र रूप से प्रत्यक्षतः नाटक का केंद्र बिंदु होता है और नायिका नायक के उस केंद्रत्व में यानी केंद्र की भूमिका में सहायक होती है। वासवदत्ता इस नाटक की प्रधान नायिका है। श्रृंगार प्रधान नाटक का आश्रय यही है। प्रस्तुत नाटक में चित्रित उसके चरित्र को निम्न रूप से हम देख सकते हैं। ज्येष्ठा नायिका। श्रृंगार प्रधान नाटकों में दो नायिकाएँ होती हैं, एक कनिष्ठा तथा एक ज्येष्ठा। इस नाटक की ज्येष्ठा नायिका वासवदत्ता है। वह उच्च कुलोत्पन्न प्रद्योत की पुत्री है। उसमें क्षत्रियता के सारे गुण विद्यमान है। नाटक का नायक उदयन उसके गुणों पर अनुरक्त है, आसक्त है, रूप माधुर्य पर आसक्त है। वह वासवदत्ता की मृत्यु भी सुनकर अंततः किसी प्रकार भुला नहीं पाता। अनिंद्य सुंदरी वासवदत्ता सुंदरी है, बहुत सुंदर है। इसी कारण तो उदयन वीणा सिखाते समय उस पर मोहित हो जाता है तथा उसके माता-पिता की बिना अनुमति के उसे भगा ले जाता है। उदयन उसकी कायिका कोमलता का वर्णन करते हुए कहता है, अस्य स्निग्धस्य वर्णस्य विपत्ति दारुणा कथम। राजा घोषवती के मिलने पर, घोषवती का यहाँ अर्थ है वीणा, वीणा का नाम है। वीणा सिखाते समय का दृश्य ध्यान करते हुए वासवदत्ता की मुस्कुराहट का स्मरण करता है। अतः प्रतीत होता है कि वासवदत्ता की मुस्कुराहट, उसकी हँसी बड़ी मनोहारी थी। सबसे बड़ा सुंदरता का प्रमाण यह है कि वासवदत्ता को किसी दशा में राजा भुला नहीं पाता। कर्तव्य पालिका। वासवदत्ता के चरित्र की सबसे बड़ी विशेषता है उसके द्वारा किया गया कर्तव्य पालन। वह यौगंधरायण द्वारा सौंपे गए गुप्त वेश धारण रूप कार्य को अति विषम परिस्थितियों में रहकर भी पूरा करती है। पति वियोग सहती है पर कार्य का परित्याग नहीं करती। सब पत्नी को आँखों के समक्ष देखती ही नहीं अपितु देखती ही नहीं अपितु रहती कि फिर भी वह उसका विरोध नहीं करती। भाग्य के द्वारा विविध प्रताड़ना देने पर भी वह मुख से एक शब्द भी नहीं कहती। इससे प्रतीत होता है कि वह एक अच्छी कर्तव्य पालिका है, अपूर्व प्रेमिका। साहित्य में शायद ही कोई ऐसी नायिका हो जो वासवदत्ता के त्यागी प्रेम की समता न कर सके। वैसे तो त्याग ही प्रेम की कसौटी है, परंतु वासवदत्ता का जो त्याग है वह अनुपम है, अनूठा है। उदयन का प्रेम आसक्ति प्रधान है तथा वासवदत्ता का प्रेम त्याग प्रधान है। यदि उदयन वासवदत्ता के प्रेम में मदमस्त होकर राज्य की उपेक्षा कर देता है तो वासवदत्ता प्रेम का बलिदान देकर राज्य की रक्षा करती है तथा पति का सर्वविध कल्याण। वह अवधि रहित प्रिय विरह को ही नहीं अपितु अपने प्रेम में भागीदार भी बना लेती है। साधारण नायिकाओं के स्वभाव के लिए यह दुष्कर कार्य है। इस प्रकार वह उदयन के प्रेम के लिए अपने प्रेम का बलिदान तक कर देती है। अतः उसका प्रेम आसक्ति न होकर यथार्थ है। वह अपने पति के लिए सब कुछ करने को तैयार है। इसीलिए मंत्री योगंधरायण की योजना में वह सहभागी बनती है और अपना प्रेम स्वयं ही बलिदान बलिदान कर देती है। एक उत्कृष्ट प्रेमिका वासवदत्ता का प्रेम चरम सीमा तक पहुँचा है। प्रेम की अतिशयता का परिणाम उन्माद होता है। उसी उन्माद के कारण वह पद्मावती के समीप रहती हुई भी अकथनीय जो कह जाती है। वह तपोवन में ब्रह्मचारी से उदयन की अस्वस्थता सुनकर रोने लगती है। जब दासी पूछती है कि यदि वे राजा कुरूप हो तो, तो वासवदत्ता कहती है कि नहीं, वे नहीं नहीं वे तो सुंदर है। वह अपने गुप्तवास को भी भूल जाती है। क्षण भर बाद ही ध्यान आने पर वह कहती है, उज्जैनी के लोग ऐसा कहते हैं। स्थिति को संभाल लेती है। वासवदत्ता का प्रेम उन्माद युक्त ही, अन्यथा क्या वह अपने माता पिता को छोड़कर ऐसे उदयन के साथ भाग आती। पति परायणा है वासवदत्ता, प्रेमिका के साथ ही पति परायणा भी है। उदयन के प्रति उसके मन में उदारता, सम्मान की भावना है। ब्रह्मचारी से पति को सुनकर व्याकुल हो जाती है और रोने लगती है। तो इस प्रकार कह सकते हैं कि पद्मावती के साथ विवाह हो जाने पर भी वह मन में संतोष कर लेती है और आर्यपुत्र मेरे सुख दुख के अधिक, मेरे दुख से अधिक दुखी नहीं होंगे। ऐसे पद्मावती की अस्वस्थता का समाचार सुनकर भी वह कह उठती है, अहो करु अकरुणः खल्वीश्वरः मे विरह पर्युत्सुकस्य आर्यपुत्रस्य विश्रम स्थलभूतेयमपि नाम पद्मावती अवस्था जाता। वह अत्यंत सहनशीलता का गुण वासवदत्ता में अति कूट कूट करके भरा है। वह सहिष्णु नारी है। वह पति के द्वारा परोक्ष रूप कहे गए वचन को सुनकर भी आत्मसंतोष कर लेती है।
इस प्रकार से वस्तुतः परोक्ष में भी की गई प्रशंसा यथार्थ होती है और सत्य प्रशंसा सुनकर भी उसका मन कृतार्थ नहीं होता। वह उदयन को अपनी याद में खोया हुआ देखकर कहती है, भवतु भवतु विश्वसितास्मि अहो प्रियम नामेदृशम वचनम अप्रत्यक्षम श्रूयते।